अक्षय तृतीया पर घर ले आए ये पौधे, लक्ष्मी माता आएंगी आपके पीछे। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को बहुत महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। अक्षय तृतीया, जिसे वैशाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया के नाम से भी जाना जाता है, यह दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित है। मान्यता है कि इस दिन की गई पूजा और दान अक्षय फल देते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन किए गए शुभ व धार्मिक कार्यों का अक्षय फल मिलता है। साथ ही इस दिन शुभ व मांगलिक कार्य करने के लिए पंचांग देखने की जरूरत नहीं होती है। अक्षय तृतीया पर इस बार गजकेसरी योग, रवि योग समेत कई शुभ फलदायी योग बन रहे हैं, जिससे इस दिन का महत्व और भी बढ़ गया है। अक्षय तृतीया पर वैसे तो कई शुभ कार्य किए जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे कार्य हैं जिनको हर व्यक्ति को करने चाहिए। ऐसा करने से जीवन में मंगल ही मंगल और सुख शांति बनी रहती है और पूरे साल धन धान्य की कोई कमी नहीं होती है। ज्योतिष का कहना है कि अक्षय तृतीया के दिन कुछ खास पौधे लाने से घर में धन का अंबार लग सकता है। ये पौधे न केवल घर के सौंदर्य को बढ़ाते हैं, बल्कि धन की आवक को भी मजबूती देते हैं। साथ ही इन पौधों को घर में लगाने से नकारात्मक ऊर्जा घर से दूर हो जाती है, जिससे घर में सुख शांति बनी रहती है। अक्षय तृतीया का प्रारंभ आज से यानी 10 मई शुक्रवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर हो गया है और इसका समापन कल यानी 11 मई के दिन सुबह दो बजकर पचास मिनट पर होगा। और अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त आज 10 मई के दिन सुबह पाँच बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट के बीच रहेगा। मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन शुभ मुहूर्त में किए गए हर एक कार्य में सफलता प्राप्त होती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अक्षय तृतीया पर कौन से पौधे घर में लगाने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान श्री हरि विष्णु जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे, तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि विष्णु जरूर लिखें। चलिए जानते हैं अक्षय तृतीया पर कौन से पौधे घर में लगाने से अक्षय पुण्यों की प्राप्ति होती है।
नंबर एक, शमी का पौधा। अक्षय तृतीया के दिन शमी के पौधे का रोपण करना अत्यंत शुभ माना गया है। इसे पौधे को अक्षय तृतीया के दिन लगाने से अनंत गुना शुभ फलों की प्राप्ति होती है। शमी के पौधे से शनि ग्रह के दोष दूर हो जाते हैं। यदि जन्म कुंडली में पितृदोष या कालसर्प दोष बना हुआ है तो शमी का पौधा घर में लगाने से ये दोष तुरंत दूर हो जाते हैं। जिन लोगों को शनि की साढ़े साती या शनि की ढैया चल रही हो वो भी शमी का पौधा अवश्य लगाएं। नंबर दो, बेलपत्र का पौधा। बेलपत्र भगवान शिव का प्रिय वृक्ष है। अक्षय तृतीया के दिन इस पौधे का रोपण करके नियमित इसका सिंचन करने से शिव जी प्रसन्न होते हैं। जिस घर में बेलपत्र के पौधे की सेवा की जाती है वहां कभी किसी को बीमारियां नहीं होती है। मृत्यु का भय टल जाता है और जहरीले जीव जंतु उस घर से दूर रहते हैं। भगवान शिव की कृपा से घर में किसी भी चीज की कमी नहीं होती है। नंबर तीन, बांस का पौधा। अक्षय तृतीया पर घर के सामने बांस के पौधे का होना भी बहुत शुभ माना जाता है। वास्तु के अनुसार अगर इसे ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्व या फिर उत्तर दिशा में लगा दिया जाए तो घर में पैसों की आवक होने लगती है। घर के सामने बांस का पौधा आपको कभी कंगाल नहीं होने देगा। आप चाहें तो बांस का छोटा सा पौधा अपने ड्राइंग रूम या ऑफिस की टेबल पर भी रख सकते हैं। नंबर चार, दूब का पौधा। यदि आप अक्षय तृतीया पर गार्डन या घर के सामने दूब का पौधा उगा लें तो जीवन में कभी धन की कमी नहीं होगी। घर के सामने दूब का पौधा लगाने के और भी कई फायदे होते हैं। संतान प्राप्ति के लिए भी घर के सामने इस पौधे को लगाना शुभ माना जाता है। घर में हमेशा सुख शांति का माहौल बना रहता है। नंबर पाँच, तुलसी का पौधा। सनातन धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत ही पूजनीय माना गया है। कहते हैं कि तुलसी के पौधे में स्वयं धन की देवी मां लक्ष्मी का वास होता है। इस पौधे की नियमित उपासना से इंसान आर्थिक मोर्चे पर समृद्ध बनता है। अक्षय तृतीया के दिन घर के आंगन में तुलसी का पौधा लगाने से कर्जों से मुक्ति मिलती है।
तुलसी का पौधा लगाते वक्त ध्यान रहे कि इसे घर की उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में ही लगाना चाहिए। Number छः, मनी प्लांट। अक्षय तृतीया पर घर में मनी प्लांट का पौधा लगाना भी शुभ माना गया है। घर में धन समृद्धि के प्रतीक के रूप में मनी प्लांट का पौधा सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। यह पौधा जितनी तेजी से बढ़ता है, घर में उतनी ही तेजी से धन आता है। घर में मनी प्लांट लगाते समय ख्याल रखें कि इसे आग्नेय दिशा यानी दक्षिण पूर्व दिशा में ही लगाएं। मनी प्लांट के पौधे को कभी सीधे जमीन पर ना रखें। इसकी पत्तियों को जमीन पर बिखरना अशुभ माना जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।